Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 13 January 2023 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली और प्रमुखता से जो न्यूज़ प्रकाशित की गई है वो है संकट में दुनिया, कहना मुश्किल अस्थिरता कब तक होगी। चाहे वो खाद्यान्न संकट हो, रूस यूक्रेन युद्ध हो या फिर वैश्विक मंदी का खतरा हो, इन सभी को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्लोबल साउथ समिट में जो संबोधन था अपना, उसमें ये सब बातें उन्होंने बोली हैं। और इसमें एक ये अनुमान लगाना मुश्किल है कि किस तरीके से भविष्य होगा। 100 से अधिक विकासशील और पिछड़े देशों की उन्होंने इस बात पर भी एहसास दिलाया, यानी कि इस पर भी उन्होंने फोकस करने को कहा कि अब हमारा वक्त आ रहा है, यानी कि जो विकासशील देश हैं उनका वक्त आने वाला है। उन्होंने ग्लोबल साउथ समूह के देशों में वैश्विक एजेंडे पर चार सूत्रीय एजेंडा एजेंडे पर काम करने का सुझाव भी दिया है। और इसका उद्घाटन जो सत्र था उसको ही इन्होंने संबोधित करते हुए ये सब बातें बोली हैं। प्रधानमंत्री मोदी के साथ ही इस सत्र में Bangladesh, Cambodia, Papua New Guinea, Mozambique, Mongolia, Senegal, Thailand, Uzbekistan, Vietnam और गुयाना के प्रमुखों ने भी हिस्सा लिया। जो प्रधानमंत्री के अलावा इसमें जो भारत के मंत्रियों की हम बात करें तो निर्मला सीतारमण, विदेश मंत्री एस जयशंकर और वन व पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र सिंह यादव की अध्यक्षता में अन्य बैठकें हुई। और जो शुक्रवार को भी यानी कि आज बैठक हुई होंगी। बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य, वाणिज्य, विदेश मंत्रियों की अलग-अलग पाँच सत्रों में ये बैठक हुई होगी। इसमें उन्होंने कहा कि ग्लोबल साउथ के देशों यानी कि कम विकसित व विकासशील देशों का भविष्य दांव पर है। तीन से चौथाई मानवता इन देशों में निवास करती है, यानी कि अगर हम बात करें पॉपुलेशन की, और इनमें एक समान अधिकार मिलने चाहिए, यानी कि अगर कोई देश गरीब है तो उसे भी उतने ही अधिकार मिलने चाहिए जितने एक विकसित देश को मिल रहे हैं। आगे उन्होंने बताया कि मौजूदा चुनौती के बावजूद मैं मानता हूं कि हमारा समय अब आ रहा है और हमें मौजूदा समस्याओं का सामना व टिकाऊ समाधान निकालने पर जोर देना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज है, चीन सीमा पर स्थिति अप्रत्याशित। ये स्टेटमेंट दिया है थल सेना प्रमुख मनोज पांडे ने। और जो 15 जनवरी को सैन्य दिवस मनाया जाता है उसकी पूर्व संध्या पर या एक दिन पहले ऐसा रिवाज है, ऐसा नियम है कि जो थल सेना अध्यक्ष होते हैं वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसी में इन्होंने ये बातें बोली हैं। तो सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने कहा कि चीन से लगी सीमा पर अगर हम पूर्वी सेक्टर की बात करें तो वहां पर जो चीनी सैनिक हैं उनका जमावड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है और वहीं पर अगर उत्तरी सीमा की बात करें तो वहां पर जो जमावड़ा पहले था उसकी यथास्थिति बनी हुई है, ना तो वहां पर सैनिक ज़्यादा बढ़ाए गए हैं और ना ही ज़्यादा कम किए गए हैं। लेकिन पूर्वी क्षेत्र पर लगातार चीन के सैनिकों की तादाद बढ़ती जा रही है और वहां पर हथियारों की भी तादाद बढ़ती जा रही है। सेना प्रमुख ने कहा कि एलएसी के मुद्दों पर राजनयिक स्तर पर बातचीत के जरिए इसको सुलझाने पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया जाना चाहिए और लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो भारतीय सैनिक दुश्मन के किसी भी नापाक मंसूबे को नाकाम करने में पूरी तरह सक्षम है और मजबूती से तैनात है। जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों की घुसपैठ और पाकिस्तान की कोशिशों पर भी सेना प्रमुख ने कहा कि आतंकवाद के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की हताशा में ही जो सीमा पर सटे जो राजौरी जैसे एरिया हैं, जो हिंदू वाले एरिया हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है। सेना दिवस की पूर्व संध्या पर इन्होंने ये सब बातें बोली हैं। उन्होंने ये भी बोला कि सेना की क्षमता केवल संख्या बल से तय नहीं की जाती है, बुनियादी ढांचे, सैनिकों का मनोबल, अस्त्र शस्त्र की क्षमता, भौगोलिक स्थिति और प्रशिक्षण, सभी बातों को फोकस किया जाता है, तब आप किसी की सैन्य क्षमता और उसकी मजबूती का आकलन कर सकते हैं। और इस लिहाज से भारतीय सेना किसी भी विश्व के देश की सेना से कम नहीं है। अगर कोई भी ऐसी परिस्थिति आती है जब भारत को युद्ध की तरफ बढ़ना पड़ेगा तो भारत दृढ़ता दृढ़ता से उस युद्ध का सामना करेगा, अपने भौगोलिक क्षेत्र की रक्षा करेगा और अपने जो विपक्षी पक्ष है उसको मुंहतोड़ जवाब देगा। ये सारी बातें मनोज पांडे ने बोली हैं, जो हमारे थल सेना अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट न्यूज है कि जोशीमठ में गतिरोध खत्म, दो होटल गिराने का काम शुरू हो गया है। इसमें एक होटल पांच मंजिला है और दूसरा छह मंजिला होटल है। ये लगातार धंसता सा जा रहा है जमीन में। अब जब जो वैज्ञानिक हैं या फिर जो टीम है वहां पर, वो ये बता रही है कि अगर इस होटल को नहीं गिराया गया तो ये एक टाइम ऐसा आएगा जो अगल बगल के जो मकान है उन पर गिरेगा, तो उससे जान माल का ज़्यादा नुकसान होगा, इसलिए इसे स्वयं गिरा दिया जाए। कल यानी कि इसमें थर्सडे को, बृहस्पतिवार को जो होटल है उनकी टंकियां, जो पानी की टंकी थी, वाटर टैंक जो था वो काफ़ी बड़े बड़े थे, उनको ध्वस्त किया गया। अब इसे धीरे धीरे एक एक मंजिल करके ध्वस्त किया जाएगा। हालांकि जो होटल मालिक हैं उन्होंने कहा है कि इस पर पहले मुआवजा तय कर लिया जाए, क्योंकि गवर्नमेंट ने बोला है कि जो मार्केट रेट चल रहा है उस पर मुआवजा दिया जाएगा। और होटल मालिक कह रहे हैं कि अभी तक इसको लेकर कोई बैठक नहीं हुई है, ना कोई बातचीत हुई है, पहले तय कर लिया जाए कि क्या मार्केट रेट मिलेगा, उसके बाद ये कार्रवाई की जाए। नेक्स्ट न्यूज़ है, भाजपा दुनिया की पहली डिजिटल पार्टी बन गई है। इसमें इनके अट्ठारह हजार सॉरी अट्ठारह करोड़ कार्यकर्ता हैं, जिसमें तीन करोड़ कार्यकर्ता ऐसे हैं जो किसी न किसी पद पर आसीन हैं।
अब यहाँ पर एक ऐप जारी किया गया है जिसका नाम है संगठन रिपोर्टिंग एंड एनालिसिस, यानी सरल। इस ऐप को नाम दिया गया है सरल। इसमें जितने भी भाजपा के पदाधिकारी हैं उनको ऐप के माध्यम से अगर उनसे कॉल करनी होगी या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करनी होगी तो एक क्लिक से ऐसा हो जाएगा, क्योंकि वरिष्ठ जो भाजपा एक महाधिवक्ता हैं, उन महासचिव हैं, उन्होंने तत् बिहार के पार्टी अध्यक्ष संजय जायसवाल को लाइन पर लिया और एक टच से ही वीडियो कॉल करके बात भी करी, यानी मीडिया को उन्होंने ऐसा करके दिखाया। तो इस हिसाब से 18 करोड़ कार्यकर्ता वाली भारतीय जनता पार्टी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है और उसके बाद ऐप के माध्यम से जो वो हर अपने कार्यकर्ता से जुड़ रहे हैं, तो ये पूरी तरीके से डिजिटल पार्टी भी बन गई है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। भारत को हमें विकसित देशों में से आगे रखना होगा। प्रधानमंत्री मोदी ने युवा महोत्सव का जो उद्घाटन किया उसमें ये बात बोली है। कल विवेकानंद जी का जन्मदिन था और विवेकानंद जी का जन्मदिन विवेका जो है वो युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को देश के नागरिकों से 21वीं सदी के भारत 21वीं सदी को भारत की सदी बनाने का आह्वान किया है। महिलाओं की शक्ति पर उन्होंने फोकस किया कि जो उनका मनोबल है वो बढ़ रहा है और उसको और बढ़ाने की ज़रूरत है ताकि हर क्षेत्र में महिलाएं आगे आ सकें। भारत सभी क्षेत्रों में आगे बढ़ रहा है। इसका जो मेन कारण है वो युवा शक्ति यहाँ पर बताई जा रही है। इसमें भारतीय स्टार्टअप कमाई कर रही है, बड़े पैमाने पर विदेशी निवेश बढ़ रहे हैं और कई जो कंपनियां हैं वो भारत में एफडीआई को लेकर उत्साहित हैं। ये सब कई बातें उन्होंने बोली हैं और ये भी बोला है कि किस तरीके से हम विकासशील देशों की एक श्रेणी से बहुत आगे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि विशेषज्ञों को विश्वविद्यालयों में प्रोफेसर बनाने का सिलसिला शुरू हो गया है। प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस एक स्कीम जो यानी चलाई गई थी, एक पद था, उसमें ये यूजीसी द्वारा एक निर्णय लिया गया था कि जिनके पास 15 साल से ज़्यादा का अनुभव है अपने विषय में, वो एक वर्ष के लिए प्रोफेसर बनाए जाएंगे अनुभव के आधार पर, और ये एक वर्ष का कार्यकाल लगातार 3 साल बढ़ाया जा सकता है। किताबी ज्ञान ही नहीं, अब इससे जब नए नए प्रोफेसर जुड़ेंगे तो वो अपनी अपने अनुभव के आधार पर बच्चों को नई शिक्षा देंगे। हर विश्वविद्यालय और उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के यह पद उनमें शिक्षकों की कुल स्वीकृत संख्या का 10% या उससे कम ही होगा। ये एक नियम है। यूजीसी ने हाल ही में इसे लेकर गाइडलाइन भी जारी की थी और साथ ही विश्वविद्यालय और उच्च शिक्षण संस्थानों से अनुभव के आधार पर विशेषज्ञों की नियुक्ति करने के भी निर्देश दिए थे। आगे इसमें यह बताया गया, गया है कि किस तरीके से हरियाणा और राजस्थान ने इसके लिए वैकेंसी भी निकाल दी है।
नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। मार्च में 40 अफ्रीकी देशों के साथ बड़ा सैन्य अभ्यास करेगा भारत। जो थल सेना प्रमुख है मनोज पांडे, उन्होंने कौन, जो मीडिया ब्रीफिंग थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें यह बताया कि भारत या भारतीय सेना मार्च 2023 में लगभग 40 अफ्रीकी देशों के साथ एक बहुत बड़ा सैन्य अभ्यास करने जा रही है और मार्च में हम अफ्रीकी देशों के साथ अभ्यास करेंगे। मालूम हो कि चीन द्वारा अपना प्रभाव बढ़ाने के प्रयासों के मद्देनजर भारत कुछ वर्षों से अफ्रीकी महाद्वीप के साथ समग्र रक्षा एवं रणनीतिक संबंध बनाने पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। जनरल पांडे ने कहा कि भारतीय सेना के लगभग 45% उपकरण पुरानी यानी विंटेज श्रेणी में आते हैं, जबकि 41% वर्तमान और प्रौद्योगिकी की श्रेणी में आते हैं। सिर्फ 12 से 15% ही अत्याधुनिक श्रेणी में आते हैं। इसलिए जब आप दूसरे देशों की सेनाओं के साथ सैन्य अभ्यास करते हैं तो एक दूसरे की क्षमता, तकनीक और मनोबल का आदान प्रदान होता है, जो एक किसी भी देश के लिए जरूरी होता है। इसीलिए बीच-बीच में सैन्य अभ्यास किया जाता है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। पर्यावरण में सुधार के लिए भारत दे रहा विकासशील देशों को तकनीक की मदद। पर्यावरण में जो बदलाव हो रहा है उसको रोकने के लिए भारत सदैव दृढ़ संकल्प है और इस दिशा में लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए भारत अन्य जो विकासशील देश हैं उनकी मदद भी कर रहा है। यह मदद भारतीय तक, जो तकनीक है आधारित है और यह बात केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने कही है। दो दिवसीय ग्लोबल साउथ समिट को संबोधित करते हुए यादव ने कहा कि विकसित देशों ने बड़ी मात्रा में प्राकृतिक संपदा का दोहन भी किया है, इसलिए बीते समय के कार्यों की वे जिम्मेदारी लें और पर्यावरण सुधार के लिए विकासशील देशों की मदद करें। नेक्स्ट न्यूज है, श्रमिकों की सामाजिक सुरक्षा पर जी ट्वेंटी देश करेंगे मंथन। देखिए, भारत की अध्यक्षता में जो जी ट्वेंटी सम्मेलन चल रहा है उसके तहत राजस्थान के जोधपुर में 2 से 4 फरवरी तक होने जा रही बैठक दुनिया के श्रमिक कामगारों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। ये रोजगार कार्य समूह यानी कि एम्प्लॉयमेंट वर्किंग ग्रुप की इस पहली बैठक में खास तौर पर असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की सामाजिक सुरक्षा पर सदस्य देशों के प्रतिनिधि मंथन करेंगे। उद्योगों की जरूरत के अनुरूप कौशल विकास और कौशल विकास के वैश्विक मानक तय करे जाएंगे। इस बैठक में श्रम एवं रोजगार मंत्रालय को नोडल बनाया गया है। सभी उन बिंदुओं की सूची, उन बिंदुओं को सूचीबद्ध करने किया जा रहा है जिन्हें भारत अपनी ओर से चिंतन मनन के लिए उठाना चाहता है। कोरोना के बाद से श्रमिकों और कामगारों की संख्या वाकई में काफ़ी बढ़ गई है और भारत सरकार उनके लिए हर समय कोई ना कोई स्कीम लाती रहती है। तमाम देशों में भी यही परिस्थिति है जिससे श्रमिकों की आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा का मुद्दा भी वैश्विक हो चुका है। इसे लेकर जी ट्वेंटी के सदस्य देश चिंतन और मनन करेंगे।
नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से, जिसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल का हब बनने की राह पर भारत। जो देश देश की तीसरी सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी है टाटा मोटर्स, उन्होंने कहा है कि भारत इलेक्ट्रिक वाहनों का वैश्विक हब और सप्लाई चेन का एक प्रमुख केंद्र बनने की राह पर अग्रसर है। कंपनी भी इसके हिसाब से रणनीति तैयार कर रही है। उन्होंने बोला कि टाटा मोटर्स सिर्फ पैसेंजर इलेक्ट्रिक व्हीकल ही नहीं, जबकि जो उनके भारी वाहन है ट्रक, उनको भी इलेक्ट्रिक व्हीकल किस तरीके से बनाया जा सकता है, इसके शोध पर भारी भरकम राशि खर्च कर रही है। और कंपनी ने बताया कि 2030 तक उसके कुल वाहन उत्पादन का 50% इलेक्ट्रिक वाहनों का होगा। कंपनी लंबी दूरी के ट्रकों को बिजली चालित बनाने के लिए भारी भरकम राशि इनके शोध व विकास कार्य पर खर्च कर रही है। टाटा मोटर्स पैसेंजर व्हीकल और टाटा पैसेंजर इलेक्ट्रिक मोबिलिटी के एमडी शैलेश चंद्रा ने ये बात बोली है। और जो इलेक्ट्रिक व्हीकल का ऑटोमोबाइल सेशन चल रहा है वो ग्रेटर नोएडा में किया जा रहा है। सड़क दुर्घटना जो सप्ताह चल रहा है 11 से 17 जनवरी, उसको लेकर नितिन गडकरी ने बोला है कि 2024 के आखिरी तक देश में सड़क दुर्घटना में 50% की कमी लाई जाएगी, कई ऐसे नियम बनाए जाएंगे, थोड़ा सा सुधार किया जाएगा। इन सब बातों पे उन्होंने फोकस करने को बोला है। स्क्रैप्स पॉलिसी जो है उससे भी 30% जो घटनाएं हैं कमी आ सकती है, क्योंकि कहीं ना कहीं व्हीकल भी इसके लिए जिम्मेदार होते हैं। तो कुछ ऐसी बातें उन्होंने इसमें बोली हैं और कुछ खास इस न्यूज़ में नहीं है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं कि खुदरा महंगाई, खुदरा महंगाई में राहत का सिलसिला जारी। देखिए, खुदरा महंगाई में राहत का सिलसिला जारी है। गत दिसंबर की अगर हम बात करें तो पाँच दशमलव बहत्तर प्रतिशत खुदरा महंगाई रही थी। वहीं नवंबर में पाँच दशमलव अट्ठासी प्रतिशत रही थी। दिसंबर 2021 में खुदरा महंगाई पाँच दशमलव छः छः प्रतिशत रही थी। तो इस तरीके से लगातार जो महंगाई गिर रही है उससे लोगों को लाभ मिल सकता है। खुदरा महंगाई दर के पिछले दो महीने में छः प्रतिशत से कम के स्तर पर होने से रेपो रेट और बढ़ोतरी की गुंजाइश कम होती है, होती जा रही है। आरबीआई की तरफ से खुदरा महंगाई दर की अधिकतम सीमा 6% है। जानकारों के मुताबिक रबी की अधिक बुआई से भी आने वाले महीने में भी खुदरा महंगाई दर को और कम करने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट न्यूज़ है कि आपसी सप्लाई चेन को मजबूत करेंगे भारत और अमेरिका। देखिए, भारत और अमेरिका में लगातार जो रिश्ते बन रहे हैं, अब दोनों ने आपसी सप्लाई चेन को और मजबूत करने के लिए भी India US trade policy forum यानी कि टीपीएफ वर्किंग ग्रुप का गठन करने का फैसला लिया है। कोरोना के दौरान कई संवेदनशील और महत्वपूर्ण आइटम के कच्चे माल की सप्लाई के लिए दोनों ही देश चीन पर निर्भर रहते थे।
लेकिन अब वो एक दूसरे पर निर्भर रहना चाहते हैं, इसलिए India US trade policy forum का निर्माण किया जा रहा है। भारत अमेरिका ने इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क यानी कि आईपीईएफ को सदस्य देशों के आर्थिक विकास और हिंद प्रशांत क्षेत्र में शांति बहाली के लिए महत्वपूर्ण बताया था। भारत इस साल फरवरी में आईपीईएफ वार्ता का आयोजन करने जा रहा है। दोनों देशों के बीच 11 जनवरी को अमेरिका में ट्रेड पॉलिसी फोरम की बैठक भी हुई थी। इसमें मिनी ट्रेड डील को लेकर कई सहमत, कोई सहमति नहीं बन पाई थी, लेकिन अब जब रिश्ते सामान्य चल रहे हैं तो भारत इसे और मजबूत करने की कोशिश कर रहा है। चलिए नेक्स्ट पेज है इंटरनेशनल पेज। इंटरनेशनल पेज में जो पहली न्यूज़ है कि गुलाम कश्मीर में हो सकती, हो सकता है रोटी के लिए दंगा, यानी आप ये जो पिक देख रहे हैं उसमें आ, किस तरीके से राहत सामग्री के लिए या फिर किसी भी चीज़ के लिए पैसे लेकर जिस तरीके से होड़ मची हुई है, एक भुखमरी की स्थिति दिख रही है। और रियायती दरों पर जो सरकार गेहूं बांट रही है उसके लिए भगदड़ मच रही है, दो तीन लोगों की रोज जाने जा रही हैं, तो भुखमरी की स्थिति वहां पर गुलाम कश्मीर में देखने को मिल रही है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि यूक्रेन में हो रही मोर्चाबंदी, भीषण लड़ाई की आशंका। यूक्रेन भी पीछे हटने को तैयार नहीं है और रूस ने जिस तरीके से यूक्रेन में 30 अतिरिक्त यूनिट तैनात की है उसको लेकर यूक्रेन भी अब मोर्चेबंदी में जुट गया है और उसको जो हथियार की सप्लाई हुई है अमेरिका द्वारा और जो फंड जारी किया गया है उसकी वजह से एक नई ऊर्जा के साथ यूक्रेन भी पीछे हटने को तैयार नहीं है और अपनी जगह पर को वो खाली करने को तैयार नहीं है, यानी कि जो वो हार गया है उसको पूरी तरीके से छोड़ने को तैयार नहीं है। यानी आने वाले दिनों में रूस और यूक्रेन का युद्ध और लंबे समय तक चल सकता है। चलिए, तो और कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है जिसे हम इसमें शामिल करें। तो ये आज का यानी 13 जनवरी 2022 सॉरी 23 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।